स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें स्पोर्ट्स तक और साथ ही किसी भी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
चलिए, ट्रेंट ब्रिज में तो इंडिया ने कमाल की कम फ्रॉम बिहाइंड विक्ट्री दर्ज की, लेकिन क्या ये सिलसिला जारी रह सकता है? मैं चाहता हूँ, आप चाहते हैं, आकाश चोपड़ा भी चाहते हैं, <laughs> लेकिन आकाश, एक मैं आंकड़ा देख रहा था, अब 1936 में पिछली बार कोई टीम ज़ीरो टू डाउन से सीरीज जीती है, फाइव मैच सीरीज, अस्टाउंडिंग, मतलब कभी ऐसा नहीं हुआ।
और इसकी वजह है कि नहीं हुआ, मतलब जब ये आंकड़े कुछ पचास साठ सत्तर अस्सी साल तक टिके रहते हैं, जैसे एक आंकड़ा आपके जहन में आएगा कि किसी भी टीम ने आज तक 500 रन चेज नहीं किए चौथी बारी में, तो इसकी वजह है कि 500 रन चेज नहीं होते। कितना भी अच्छा खेली England तो भी 317 में जाके रुक गई। तो ये सच्चाई है कि अगर आप टू ज़ीरो डाउन हो जाते हैं पांच टेस्ट मैच की सीरीज़ में, और ख़ास तौर से जब अपने घर पे होते हैं, अमूमन आप घर पे नहीं, मतलब घर पे तो आप ज़ीरो टू डाउन हो, होते नहीं हैं, लेकिन अगर आप बाहर जाके ऐसा डाउन हो जाते हैं तो वहाँ से फिर निकल कर आना और बराबरी कर सकते हैं, वो लगता है रियलिस्टिक है कि आप श्रृंखला यहाँ से जीत सकते हैं, तो मैं तो कहूँगा चमत्कार के बराबर होगा। और चमत्कार भी होते हैं, अगर नाइनटीन थर्टीज़ में हुआ तो हो सकता है टू थाउजेंड एटीन में ऐसा हो जाए, लेकिन ये आसान काम नहीं होने वाला है। एक मैच की जीत से हमारे हौसले ज़रूर बुलंद हो गए हैं, लेकिन हमें सच्चाई से अपनी नज़रें हटानी नहीं चाहिए कि सच्चाई अभी भी यही है कि तीन मैचेस में दो मैच ऐसे रहे जहां पर England को जीत मिली, एक मैच ऐसा रहा जहां पर उन्होंने हमें पूरी तरह से पछाड़ दिया, तो फिर यहाँ बराबरी का मुकाबला है।
मोमेंटम भी एक फैक्टर होता है, कितना मोमेंटम इंडिया ने रिगेन किया है इस जीत के साथ?
और देखिए, मोमेंटम बड़ा फैक्टर है, ऐसा हम सबका मानना है, लेकिन इस सिक्के के जो दो पहलू हैं वो ये हैं कि मोमेंटम अगर किसी चिड़िया का नाम है तो वो चिड़िया जो थी वो England के पिंजरे में थी पूरी तरह से। लॉर्ड्स में जिस तरह से उन्होंने भारत को नेस्ता नाबूद किया, उससे ऐसा लगा था कि ये पाँच शून्य रहेगी श्रृंखला, क्योंकि इतना बढ़िया खेली एक टीम और इतना खराब खेली दूसरी टीम की वापसी लगा नहीं कि पॉसिबल हो पाएगी। लेकिन फिर भाग्य बदला, टॉस आप हार गए तो भी जो रूट ने वो काम किया जो शायद भारत को करना चाहिए था, पहले बैटिंग करनी चाहिए थी, वहां से फिर Hardik Pandya की पांच विकेट, सभी बल्लेबाजों का रन बनाना, और अचानक हमें ऐसा लगा कि मोमेंटम जो है और जो भाग्य है वो अब ड्रेसिंग रूम बदलकर भारत के खेमे में आ चुका है। लेकिन ये भी पता चल गया है कि मोमेंटम बड़ी एक अनफेथफुल सी चीज़ है, ये आज आपके साथ है कल दूसरे के पास बड़ी जल्दी भाग जाता है। तो लग ये रहा है कि भारत अगर सिर्फ क्रिकेटिंग सेंस की बात करें तो जहां प्लेस्ड था नॉटिंघम से पहले वहां से बेहतर जगह पर है नॉटिंघम के बाद, लेकिन क्या पूरी तरह से मोमेंटम इतना स्ट्रांग है कि England को पछाड़ दिया जाएगा Southampton में? मैं कहता हूँ इतना आसान होने वाला नहीं है। अभी थोड़ा सा हमें अपनी वो जो उम्मीदों के घोड़े हैं ना, उन पर थोड़ा सा लगाम लगानी पड़ेगी कि इतनी आगे जाने के लिए बहुत मेहनत मुशक्क़त करनी पड़ेगी।
फिर भी उम्मीद इसलिए जागती है आकाश क्योंकि Virat Kohli ने तो अपना कस्टमरी हंड्रेड कर दिया, तकरीबन 200 रन मार दिए, लेकिन पुजारा से एक फाइटिंग नॉक आया, रहाणे के रन्स बने, ओपनर्स ने भी कुछ कंट्रीब्यूट किया, तो batting is is gaining some momentum.
Without doubt, और इसी वजह से हम ये चर्चा भी कर रहे हैं, ये हमारे मन में ख्यालात भी उमड़ रहे हैं कि भारतीय टीम इस श्रृंखला में वापसी कर सकती है, बराबरी कर सकती है, और बराबरी कर गई तो शायद जीत भी सकती है। ये सब बातें तभी हो रही हैं क्योंकि बल्लेबाजों ने रन बनाए। पिछले साउथ अफ्रीका से पांच टेस्ट मैच अगर मैं लगाऊं और एक लॉर्ड्स के मैच को अलग कर दूं तो सौ विकेट चटकाई हैं भारतीय तेज गेंदबाजों ने। टेस्ट मैच आप कुल मिला के सिर्फ दो जीते हैं, एक जीते जोबर्ग में, एक जीते आप नॉटिंघम में। जहां जहां बल्लेबाज थोड़ा सा भी अपने रंग में आते हैं तो ये टीम अच्छा करती है। अनफॉर्चुनेटली अभी तक ये सिर्फ Virat Kohli की टीम लग रही थी या Virat Kohli टीम से ज़्यादा महत्वपूर्ण लग रहे थे। जहां थोड़ा सा योगदान बाकी बल्लेबाजों से मिला तो फिर टीम ने बेहतर किया, टीम ने England को पछाड़ दिया। तो ये एक बड़ी खबर तो है ही, ये एक अच्छी खबर है भारत के लिए। एक और अच्छी खबर जो ये है कि England के पास इस समय परेशानियां ज़्यादा हैं। एलिस्टर कुक के बल्ले से रन नहीं निकले, कीटन जेनिंग्स भी कोई बहुत बड़ा काम नहीं कर पा रहे, ऑली पोप जो हैं उनमें ज़्यादा होप लगती है लेकिन उतना प्रदर्शन अच्छा नहीं है, बेस्टो को चोट लगी हुई है। तो परेशानियां उस खेमे में भी काफ़ी हैं। अब यही है कि उन परेशानियों से क्या वो उभर पाएंगे या भारत अगर देख रहा है कि पहलवान ज़मीन पे लेटा हुआ है तो हम उसको रौंद देंगे।
एक और अच्छी खबर यह भी है कि अश्विन रिकवर होते नजर आ रहे हैं। उन्होंने प्रैक्टिस में गेंदबाजी की, तो हो सकता है पहली बार इस Virat Kohli सेम टीम को रिटेन करे।
देखिए, ये पॉइंट तो कर रहे हैं, हिंट कर रहे हैं उस डायरेक्शन में कि Virat Kohli उसी टीम के साथ उतर सकते हैं जो टीम पिछला मुकाबला खेली, क्योंकि अभी तक तो जीत और हार से फर्क पड़ा नहीं है। देखिए, अड़तीस मुकाबलों में बाईस तेईस जीते हैं कप्तान विराट, लेकिन हर बार किया है बदलाव। आ, कुछ बदलाव चोट के चलते, कुछ बदलाव फॉर्म के चलते, कुछ हॉर्सेस फॉर कोर्सेज के थियोरी के चलते। तो लेकिन इस बार अगर अश्विन फिट और अवेलेबल हैं और पिच Southampton की ऐसी नहीं है जो कह रही है, चीख पुकार कर रही है कि दो स्पिनर खिलाओ, अगर वैसा है तो फिर बदलाव करना पड़ेगा, अन्यथा बदलाव की यहाँ गुंजाइश तो कोई नहीं है। तो फिंगर्स क्रॉस्ड कि जो अश्विन फिट रहें और टीम जो है वही खेले, क्योंकि मुझे लगता है स्टेबिलिटी इंपॉर्टेंट है। वो कहते हैं कि मुर्गी पहले आई अंडा, मैं मानता हूं कि जो मुर्गी है वो है स्टेबिलिटी, अंडा बाद में आएगा वो है सक्सेस। तो एक स्टेबल आप टीम बनाने की कोशिश कीजिए, जो आपके खिलाड़ी हैं उन पर थोड़ा सा निवेश कीजिए, उन पर विश्वास जताइए, इवेंचुअली दे विल फायर. जो हमें पता चल गया रहाणे के साथ, हमें पता चल गया शिखर धवन के साथ, हमें पता चल गया केएल राहुल के साथ, तो फिर इनके साथ आप जुड़े रहे तभी उन्होंने नॉटिंघम में परफॉर्म किया। अगर उनको भी ड्रॉप कर दिया जाता तो फिर वही कहानी रहती कि दो मैच मौके मिले फिर मौका मिला नहीं।
कुछ बदलाव आए आकाश, पृथ्वी शॉ को वहाँ भेजा गया है, लेकिन ये समझ के चले कि उनके लिए एजुकेशन टूर ही होगा क्योंकि शायद उन्हें डेब्यू के लिए होम सीरीज के लिए इंतजार करना पड़े।
आ, बिल्कुल, मुझे लगता है कि अभी खेलने का उनका मौका है नहीं। सिर्फ एक ऐसी स्थिति हो सकती है जहां खेलने का मौका मिले और वो हम चाहते नहीं ऐसा हो, वो है Southampton में हार। अगर हार मिल गई, आप श्रृंखला हार गए और ओपनर्स फेल हो गए, तो फिर आप कहेंगे आप खोने को तो कुछ है नहीं और पाने के लिए कुछ बचा नहीं, तो फिर चलिए एक आप उनको भी खिला लीजिए, करुण नायर को भी खिला लीजिए, हनुमा विहारी को भी खिला लीजिए अगर आपको बदलाव करने हैं तो। लेकिन अगर Southampton में भारत अच्छा खेलती है और हम ये समझ रहे हैं कि वहाँ जीत सकते हैं, और अगर जीत जाते हैं तो फिर बदलाव की कोई गुंजाइश नहीं है। पृथ्वी शॉ को तो होम सीरीज ही नहीं, उसके बाद भी करना पड़ेगा इंतज़ार, क्योंकि अगर इन दो ओपनर्स को मैं देखूं, के एल राहुल और शिखर धवन, बहुत लंबे समय के साथ हम किसी ओपनर के साथ या ओपनिंग कॉम्बिनेशन के साथ जुड़ने वाले हैं दो टेस्ट मैचेस से आगे। अगर उसको फिर बदल देंगे सिर्फ बदलाव के नाम पे या किसी को मौका देने के नाम पे, तो फिर ऑस्ट्रेलिया में बगले झांकेंगे कि किसको खिलाओगे ऑस्ट्रेलिया में, कौन फिट होने वाला है। तो ये समस्या है। मुरली विजय का वापस आना मुझे थोड़ा सा मुश्किल नज़र आता है और उनके लिए तो वैसे मेरे को दिल से थोड़ा दुख भी है कि मुझे लगता था कि टीम के साथ उन्हें बने रहना चाहिए।
चलिए, शुक्रिया।
Thank you.
एक अंग्रेजी में कर लो। So India did deliver the come from behind victory that we were all waiting for at Trent Bridge. Can this trend continue? Let's find out. I've got Aakash Chopra with us. Uh, Aakash, there's uh, one statistic uh, which is you know quite alarming when one, one looks at it, that no other team uh, go back to 1936 has come from behind a 0-2 uh, deficit to, to, to turn the series around. So, you know, it, it's going to take some uh, doing for the India to do it this time.
Uh, without doubt, uh, I, I have actually written a book saying uh, numbers do lie. Uh, but then uh, these numbers are also telling you a story, and the story is, uh, is quite similar to a team scoring 500 runs uh, in the fourth innings to win a test match. It has never happened, and it did not happen in the last test match, even though England were batting well. They reached 317, but they couldn't go beyond. Uh, similarly, 0-2 down uh, away from home, and that will generally happen away from home. It's very difficult. It's like a mountain to climb and perhaps tougher to come back and win the series. Yes, you can start entertaining the thoughts of uh, drawing the series, leveling the series from here. Uh, but winning will take something extremely special, not just from Virat Kohli, but from every single member of the side. Uh, uh, it is possible. Uh, we won't say it's impossible because it's been done in 1930s, uh, uh, but then it's, uh, it's a very highly improbable oppor- option or uh, uh, an outcome that's, that's going to happen on this tour.
I wonder if one can argue that, you know, as compared to chasing in, in the fourth innings, this can perhaps be a mental battle that the team can win looking at the next two test matches as a two-match series and try and turn it around.
Uh, yes, you can think about it uh, in that fashion, but uh, uh, I, I don't recall any team uh, going to England and winning three test matches on the bounce. Uh, it may be the Bradman team, it may be Australians once in a while, but uh, no Asian team has done, done that ever. India definitely not. Uh, in fact, you've won only a handful of test matches in England uh, over a period of what, 60, 70 years. Uh, so you do know that you're uh, up against a mountain. You ha- it's an uphill climb. Uh, yes, the team is looking much better than what they looked at Lords uh, or after Lords. England have their own issues to address, but uh, do expect a fight back. Do expect them to also sort out the issues like uh, India did in Nottingham. Uh, their openers haven't fired yet, but then it'll be slightly foolish to rule out Alastair Cook completely. He has turned it around in the past. In fact, that Southampton test was the one that turned it around for him in 2014. It may or may not happen this time, but you can't rule him out. Uh, Joe Root hasn't fired for the last two games, uh, but will you be able to keep him quiet forever? Uh, that's another question that's, uh, that begs to be asked. Uh, you've got Buttler amongst the runs, uh, Bairstow, Moeen Ali may be coming in. It's not that bad an England unit as it is looking after Nottingham. Uh, like India wasn't that bad a unit as it looked after Lords.
But, but it does uh, uh, raise hopes. The fact that Indian batsmen did come to the party mm. in the last test match, it, it appeared to be a Virat Kohli show before that. But, you know, Pujara, Rahane, the openers getting some runs as well.
Uh, definitely, because uh, uh, there was a time we used to talk about uh, how taking 20 wickets uh, is key to success overseas. Uh, and batsmen will always score runs. Uh, that's what we actually always believed, grew up believing and seeing. Um, but this is a different time and age where uh, batsmen haven't fired. Uh, in the last uh, four, three test matches in South Africa, three here. If we just uh, keep that Lord's test match aside, because there were not enough runs on the board, Indian bowlers have uh, taken 20 wickets on five occasions. So we're talking about 100 wickets over five test matches, and that too cheaply, not conceding 600 plus uh, uh, in either of the innings. So you know that this bowling unit has it in them to dismiss the opposition twice. It's just about the batting now. It's been Virat Kohli's show, but it has to go beyond him. And uh, while uh, Virat Kohli is special, he's always showing us, he's vindicated that uh, point many times over, but uh, he cannot author uh, a, a, a fairy tale. You will, he'll need more personnel. He'll need more batsmen to come to the party. That's what happened at Nottingham. That's what happened at Wanderers uh, uh, in South Africa. Uh, result, India won there. India won at Nottingham. If India can actually pull up uh, that kind of performance from the remaining batsmen, not about Virat Kohli, if others can stand up and deliver, India will have a solid chance of winning this one.
There's Virat Kohli, the cap, uh, batsman, and then the captain. And the captain is always in the spotlight once it's close to a test match because it's selection time. Will he retain the same team this time? The news coming in from England is that Ashwin is recovering well.
Uh, if Ashwin has recovered well, uh, uh, you do need to take that call very seriously. You can't really go by what Ashwin has done in the past. You want to be very objective when you take these calls. Uh, if he's fit and available, and if the pitch at Southampton, which tends to assist seamers and spinners alike, uh, the first class record there uh, is almost even Stevens for both faster bowlers and spinners. And if the pitch is not shouting for two spinners at Southampton, uh, then uh, Virat Kohli should actually field the same 11 that uh, field, uh, rather, rather that the one that played at Nottingham. There is no uh, reason for chopping and changing. I generally give a, an example, what came first, uh, uh, hen or an egg. Uh, you know, just, just think, think about the chicken first. Just, just get that stability right. Egg is the success. It'll happen. It'll follow suit. And that happened with, uh, Pujara. It happened with Rahane. It happened with Shikhar Dhawan and KL Rahul. So stick with the guys who you have picked in the first place, uh, and success will eventually follow.
Talking about the opposition camp, James Anderson's about six wickets away from being the leading uh, fast bowling wicket taker. Uh, and, and his battle with Virat Kohli has been so entertaining. There's always an ego battle when there are two giants clashing against each other. He hasn't got the better of Virat, although created some opportunities.
Uh, well, uh, uh, there are two aspects to this story. One, uh, James Anderson is not the same bowler as he was in 2014. Virat Kohli is also not the same batsman as he was in 2014. One has gone down a little, tapered off somewhat. That's James Anderson. That's age. Uh, Virat Kohli has grown into a, a different beast altogether, who is the best batsman on planet Earth. Uh, so previously in 2014, uh, the scale was tilted in, uh, James Anderson's favor, but now it's tilted in Virat's favor. The other thing that has gone, uh, in Virat's favor, uh, is, uh, is a thing called luck that cannot be quantified. In 2014, he actually played only 8 bad shots, 8 false shots to James Anderson, got dismissed 4 times.
By the second test match, second test match and an innings, he had already played 33 false shots against James Anderson in 2018 without being dismissed even once. So you know that the luck has also swapped hands. It's with Virat Kohli. His technique is much better as compared to what it was in the past. And, uh, right now, you can say that, uh, Virat Kohli has actually won this battle, uh, hands down.
Do you actually think Virat would want to ensure that he doesn't fall to James Anderson through the series? That would be a victory of sorts for him.
Uh, yes, he would try his level best. Uh, not just about, uh, James Anderson. I'm sure, uh, that's on the back of his mind, but that's not the overwhelming thought. Uh, the idea is to score more runs, get India into a position where they can actually, uh, assert some amount of dominance, uh, with their bowlers. Uh, so that's what, uh, will be playing on his mind. Uh, and Virat, if he's, uh, honest with himself, which he is, uh, always as a batsman, he also knows that, uh, Anderson from time to time has found the outside edge. He's been fortunate that he's been dropped, and it's just one good ball that takes a batsman's wicket. So it's not something that you should be, uh, mm, creating a mountain out of a molehill, uh, that James Anderson, if you can, uh, stay unbeaten against him, uh, the battle is won. No, it's just a step in the right direction. Uh, so the focus, uh, will be on all bowlers. Fo- focus, in fact, won't be on bowlers. Focus will be on that ball. Uh, uh, if it's a wicket-taking ball, find a way to don't, uh, with not giving your wicket away, and, uh, be there for the next ball.